Salman Khan की War 2 movie में कैसे हुई एंट्री, किसके कहने पर एक साथ तीन बड़े एक्टर को किया गया साथ, इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। ऐसा पहली बार होगा जब Salman khan और Hrithik Roshan silver screen share करेंगे। ऐसा पहली बार होगा जब सलमान कियारा आडवाणी के साथ मूवी करेंगे। ऐसा पहली बार होगा जब दीपिका और सलमान एक ही मूवी में कैमियो रोल करेंगे। अब तक मीडिया रिपोर्ट्स में यही बताया गया है कि War 2 film में Salman khan की एंट्री होगी। ऋतिक रोशन और शाहरुख खान के साथ Salman khan एक्शन करेंगे, मगर ये बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि आखिर इन तीनों बड़े सुपरस्टार को एक साथ कैसे रखा गया। क्लोज सोर्स का दावा है कि Tiger 3 मूवी का टीजर यानी टाइगर का मैसेज जब रिलीज किया गया तब Salman khan को मेकर्स ने उनके War 2 में कैमियो को लेकर जानकारी दे दी थी। उन्हें बता दिया गया था कि Pathaan की तरह उन्हें इसमें भी छोटा रोल करना है। इसी के बाद Tiger 3 के साथ वॉर सीरीज को प्रमोट किया जाने लगा। Salman khan इस वक्त एक्शन फिल्म करना चाहते हैं और वाईआरएफ जैसे बड़े बैनर के साथ जुड़े रहने में दिलचस्पी दिखा रहे हैं, इसलिए उन्होंने इनकार नहीं किया और बिना कुछ कहे War 2 पर हामी भर दी। इससे पहले सलमान ने ऋतिक रोशन के साथ कभी काम नहीं किया है, इसलिए ये अपने आप में बहुत बड़ा मौका होगा। कहा यह जाता है कि मेकर्स के अलावा ऋतिक रोशन ने भी सलमान से रिक्वेस्ट की, जिसके बाद इस पर मुहर लगी। अगर सलमान को War 2 में रखा गया तो जूनियर एनटीआर को Tiger 3 में जोड़ना। जूनियर एनटीआर का Tiger 3 में सीन ऐसा है जो फिल्म को War 2 से जोड़ता है। सलमान ऐसा वादा उनसे करते हैं जो मुसीबत में बचाने जैसा है। ऐसा ही सीक्वेंस सलमान का Pathaan में भी दिखा था। वहां भी सलमान ने शाहरुख खान की हेल्प की थी। रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि जूनियर एनटीआर से सलमान के रिश्ते अच्छे हैं और वो खुद सलमान के साथ मूवी करना चाहते थे, इसलिए उन्हें भी टाइगर के साथ फाइनल किया गया। जूनियर एनटीआर ने एक बार कहा था, वह बड़े स्टार हैं, हम उनके सामने बच्चे हैं। पूरी दुनिया इस बात को जानती है कि देश का सबसे बड़ा एक्शन स्टार कौन है, Salman khan. मैं उनका लंबे वक्त से फैन हूं। बताया जाता है कि सलमान ने War 2 के लिए कोई फीस नहीं है और जूनियर एनटीआर ने भी Tiger 3 के कैमियो के लिए कोई चार्ज नहीं किया। War 2 movie 2025 में पर्दे पर आएगी। इसी के बाद सलमान की टाइगर वर्सेस Pathaan को रिलीज किया जाएगा। कयास लगाए जा रहे हैं कि इसके बाद एक और नई फिल्म क्रिएट की जाएगी। बहुत संभव है उसमें आमिर खान को भी देखा जा सकता है। आमिर खान ही एकमात्र ऐसे स्टार हैं जो पिछले कई सालों से सलमान के साथ फिल्म नहीं कर पाए। दोस्तों, आपके हिसाब से Salman khan को अब फालतू फिल्में छोड़कर इन्हीं पर फोकस शिफ्ट कर देना चाहिए। कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दें।